हाय एवरीवन, हम लोग केमिस्ट्री शुरू किए थे और केमिस्ट्री में हम लोग का चैप्टर नंबर सेकंड था acid base salt यानी अम्ल क्षारक लवण। तो इसके पहले हम लोगों ने पूरा अम्ल को कवर कर लिया, उसके बाद से पूरा क्षारक को कवर कर लिया यानी कि बेस को कवर कर लिया। ठीक इसके पहले हम लोगों ने साल्ट में शुरू किया था और साल्ट में हमने देख लिया है कि क्या होता है साल्ट और साल्ट का बनता कैसे, ये हमने ठीक इसके पहले पढ़ चुके हैं, हम लोग ये सब चीज़ देख चुके हैं। आज जो हम लोग की टॉपिक है ये properties of salt यानी इसके गुण को देखना है, ये किस प्रकार के अपने गुण को शो करता है। ध्यान से सुनिए, कोई भी रासायनिक जो पदार्थ होता है वह अपने गुण में परिवर्तन करता है, यानी उसको गुण को हम लोग देखते हैं तो किस प्रकार देखते हैं, उसका हम लोग किसी अन्य पदार्थ से रिएक्शन करवाते हैं और रिएक्शन करवाने के पश्चात जो उसमें परिवर्तन होता है उस अभिक्रिया में अगर जो आपका परिवर्तन होता है उसी प्रकार के उसका गुण शो करता है, यानी उसका नेचर किस प्रकार का है ये हम लोग अभिक्रिया से देखते हैं। तो चूंकि हम लोग पढ़ रहे हैं properties of salt, तो साल्ट का किसी के साथ अभिक्रिया करवा के देखते हैं कि देखने के बाद से क्या हमको मिल रहा है, इसका क्या गुण हो रहा है। तो जो साल्ट में एक नॉर्मल साल्ट आपका क्या है, NaCl। अच्छा, NaCl है। अब NaCl आप जानते हो नमक होता है ना, जो हम लोग घर में यूज करते हैं, वही तो होता है NaCl। और जब इस NaCl का, किसका, NaCl का जब हम लोगों ने वाटर से रिएक्शन करवाया तो वाटर से रिएक्शन करने के पश्चात हमको मिला क्या, NaOH और क्लोरीन गैस मिला और क्या मिला, हाइड्रोजन गैस मिला। देखिए कैसे हुआ। अब देखिए जब NaCl water के साथ रिएक्शन करवाया तो हमको क्या मिला, बेस और क्लोरीन गैस और हाइड्रोजन गैस। तो इस बेसिस पे हम लोग कह सकते हैं क्या कि जब साल्ट ना NaCl water से रिएक्शन करवाया तो हमको क्या मिला, क्लोरीन गैस मिला। यानी आपको क्लोरीन गैस लेना हो तो NaCl के साथ वाटर का रिएक्शन करवा दोगे तो आपको क्लोरीन गैस मिल जाएगा। अब देख, देखिए रिएक्शन हुआ कैसे, NaCl और H2O। तो H2O हम लोगों ने यहाँ पे लिए हैं दो मोल और NaCl का दो मोल। आप लोग जानते हो H2O टूटता है किसमें, H में और OH में। तो यहाँ से दो मोल ऑफ Na, दो मोल ऑफ किसके साथ, OH के साथ चला गया, क्या बना लिया आपका, ये दो मोल ऑफ NaOH बना लिया, यानी कि ये बेस बना लिया। अब यहाँ से दोनों क्लोरीन देख रहे हैं ना, यहाँ पे ये क्लोरीन, दोनों क्लोरीन गैस के रूप में बाहर रिलीज हो गई और यहाँ से दोनों हाइड्रोजन गैस के रूप में बाहर रिलीज हो गया। तो ये पहला प्रॉपर्टीज था किसका, साल्ट का। क्या होता है, जब NaCl H2O के साथ क्रिया करता है तो हमको क्लोरीन गैस प्राप्त होती है। क्लियर। अब इसका सेकेंड गुण देखते हैं, यानी कि सेकेंड प्रॉपर्टीज देखते हैं। इसके प्रॉपर्टीज कई हैं, कई ऐसे पदार्थ इससे बनते हैं NaCl से, साल्ट से। तो इसके अब सेकेंड प्रॉपर्टीज को हम लोग देखते हैं कि क्या होता है सेकेंड प्रॉपर्टीज।
अब इसका जो सेकेंड प्रॉपर्टीज है उसमें हम लोग एक बहुत ही खास पदार्थ का निर्माण करने वाले हैं जिसका नाम है विरंजक चूर्ण। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं। कैसे बनता है उसको देखिए। देखिए हर एक साल्ट का जितना भी प्रॉपर्टीज होता है ना वो एक दूसरे से रिलेटेड होता है। यानी जब हमने NaCl का H2O के साथ रिएक्शन करवाया तो हमको क्या मिला, क्लोरीन गैस। अब उसी क्लोरीन गैस का हम लोग यूज करेंगे। अब देखिए कैसे विरंजक चूर्ण, आप लोगों ने देखा होगा क्या ये क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जब हम लोगों ने क्लोरीन के साथ क्रिया करवाया तो यही तो मिला CaCl2 और H2O। कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ से H2O बाहर निकल गया, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। यहाँ से H2O जो लिक्विड के फॉर्म में है क्या हो गया, बाहर निकल गया, वेपर के फॉर्म में कह सकते हो आप। और उसके बाद से यहाँ से CaO और Cl2, यही आपका क्या है, विरंजक चूर्ण है। क्या है, विरंजक चूर्ण, यानी ब्लीचिंग पाउडर जिसको आप लोग कहते हो। तो ये हमारा विरंजक चूर्ण क्या है, यहाँ पे प्रिपरेशन हो गया। अब इसके भी कुछ गुण होते हैं, विरंजक चूर्ण के भी क्या होते हैं, कुछ गुण होते हैं। ये किस प्रकार अपने बिहेवियर को शो करता है, मतलब एक प्रकार की ये भी कह सकते हो कि इसका हम लोग किस प्रकार यूज कर सकते हैं, इसका किस प्रकार उपयोग कर सकते हैं। आप लोगों ने कभी कपड़ा साफ करने वाले लॉन्ड्री पे गए होंगे, जो लॉन्ड्री जो होता है जिसमें हम लोग कपड़े साफ करते हैं, उसमें इसका उपयोग किया जाता है। यानी पहला जो इसका गुण है यानी उपयोग है उसको कह सकते हैं कपड़ों को साफ करने में, साफ करने में, यानी इसका पहला उपयोग, गुण भी बोल सकते हो या उपयोग इसको कह सकते हो आप लोग। तो इसका जो पहला उपयोग है क्या है, कपड़ों को साफ करने में। और दूसरा जो उपयोग है इसका, जो भी हम लोग पानी वाला मतलब पीने का जो पानी होता है ना उसको हम लोग यूज करते हैं, तो उसको प्यूरिफाई करने के लिए या उसको बैक्टीरिया बोल सकते हैं, जो जीवाणु होते हैं उनसे मुक्त करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका उपयोग करते हैं। यानी पानी को शुद्ध करने में, पानी को शुद्ध करने में, यानी जो भी हम लोग पानी पीते हैं उस पानी को साफ करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके दो गुण हैं, क्लियर। अब जो तीसरा है वो क्या है, बेकिंग सोडा, यानी इसका आपको प्रिपरेशन पढ़ना है। बेकिंग सोडा क्या होता है, बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा को हम लोग क्या बोलते हैं, इसका रासायनिक नाम क्या होता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, यही इसका क्या होता है, रासायनिक नाम भी होता है, या इसको हम लोग क्या बोलते हैं, खाने वाला सोडा भी इसी को हम लोग बोलते हैं। तो इसका प्रिपरेशन आपको पढ़ना पड़ेगा। देखिए कैसे होता है, ये कैसे बनता है। जब NaCl का, अब इसके तीन या चार कंपोजिशन के साथ हम लोग इसका अपक्रिया करवाएंगे, क्या क्या मिलेगा। जब NaCl, NaCl, H2O और कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया, बहुत बड़ा हो गया। जब ये रिएक्शन आपस में करता है या करते हैं सब, तो आपको बनता क्या है, NaCl, और यही बनता है जिसका हम लोग चर्चा कर रहे हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसी का हमको प्रिपरेशन पढ़ना है, यानी यही हमको प्राप्त करना था। तो ये देखिए रिएक्शन थोड़ा कैसे हुआ है, थोड़ा बड़ा रिएक्शन है। देखिए सोडियम कार्ब, सोडियम बाइकार्बोनेट यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हमको लेना है, क्लियर। अब यहाँ से जो आप दिख रहे हो कि अमोनिया है, ये अमोनिया, और यहाँ से क्या मिला आपको, एक हाइड्रोजन, क्या मिला, एक हाइड्रोजन। तो ये बनाया NH4 और यहाँ से मिल गया क्या, Cl। तो ये बनाया NH4 प्लस होता है और वो Cl के साथ मिल गया तो क्या बना लिया, NH4Cl यानी अमोनियम क्लोराइड। अब बचा क्या, यहाँ से Na बचा और यहाँ से CO बचा और एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन यहाँ से बचा, यानी OH यहाँ से बचा और CO2 यहाँ से और Na यहाँ से। तो ये तीनों आपस में मिलकर क्या बना लिए, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। इसी को कहते हैं क्या, बेकिंग सोडा। अब इसका उपयोग क्या होता है, कहाँ कहाँ इसको उपयोग करते हैं, यानी इसका जो उपयोग होता है तो सबसे पहले हम लोग तो इसको खाने में यूज करते हैं। खाने में आप लोगों ने देखा होगा, लिख लीजिए इसका पहला उपयोग क्या, खाने में। और दूसरा इसका उपयोग है कि जब आपके ये एक प्रकार का क्या होता है, इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि सोडियम हाइड्रोजन और कार्बोनेट जब अम्ल के साथ अपक्रिया करता है तो लवण और जल बनता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि NaHCO3 एक प्रकार का क्या है, क्षारीय पदार्थ है, जो अम्लीयता को क्या करता है, खत्म करता है। तो, तो एक प्रकार से ये भी कह सकते हैं कि जब आपके पेट में अगर अम्लीयता बढ़ जाए, अम्लीयता बढ़ जाए तो हम इसका उपयोग कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, हम इसका उपयोग कर सकते हैं। कहने का सेंस ये हुआ कि अगर अम्लीयता पेट में बढ़ जाती है तो इसका उपयोग हम लोग कर सकते हैं। और खाने में कैसा उपयोग कर सकते हैं, खाने में आप लोगों ने रोटी खाते हुए देखा होगा या पावरोटी या केक जो भी मार्केट में मिलता होगा, तो उसको दाबने के बाद से फिर उसको छोड़ दिया जाता है तो वह बाहर ऑटोमेटिक अपने शेप में आकार हो जाता है। ये कैसे होता है? जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट टूटता है ना, तो ये सी ओ टू गैस देती है। कौन सी गैस देती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस देती है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस उसी खा-, खाद्य पदार्थ में रहता है जो कि एक बार आपको प्रेस करने के बाद से वो तुरंत अपने शेप में क्या हो जाता है, आ जाता है। तो एक प्रकार से ये भी कर सकते हैं, जैसे घर में पूड़ी उड़ी बनता है ना तो उसका भी हम लोग उपयोग करते हैं, यानी सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट उसमें हम लोग डाल सकते हैं। यानी ये इसका उपयोग था बेकिंग सोडा का। क्लियर। देखिए अगला है धोने का सोडा, यानी सोडियम कार्बोनेट इसको हम लोग कह सकते हैं, यानी सोडियम कार्बोनेट इसका नाम होता है। धोने का सोडा कैसे बनेगा? देखिए धोने का सोडा तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से ही बनेगा। किस प्रकार? जब N A H C O three को जब हम लोग हीट करते हैं तो इसी से हमको मिलता है, इसका दो मोल लेते हैं, इसी से मिलेगा। जब इसको हम लोग हीट करते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को तो मिलता क्या है, N A two C O three, N A two C O three. और यहाँ से हमको क्या मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वेपर फॉर्म में क्या मिलता है, जल मिलता है। क्लियर। फिर से सुनिए, जब सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हम लोग हीट करते हैं तो sodium carb sodium carbonate H two O और कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। इसको हीट करने के बाद तो सोडियम बाइकार्बोनेट आपको मिल गया। क्योंकि सोडियम बाइकार्बोनेट को धावन सोडा तो बोलते हैं, तो सोडियम बाइकार्बोनेट में जब हम लोग 10 मोल ऑफ वाटर ऐड करते हैं तो जो मिलता है हम लोग को product N A two C O three point ten H two O, यही आपका क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट यानी खान धोने का सोडा। तो इस प्रकार इसके चार प्रॉपर्टीज थे, चारों प्रॉपर्टीज को हम लोगों ने पढ़ लिया। क्लियर। अब इसके थोड़ा सा इसका उपयोग देख लिए, इसका हम लोग उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं, यानी सोडियम कार्बोनेट का कहाँ कहाँ हम लोग उपयोग करते हैं। तो इसका जो उपयोग होता है, पहला जो उपयोग है क्या होता है, घरों की साफ सफाई में, घरों की साफ सफाई में इसका उपयोग करते हैं। क्लियर। और इसका जो दूसरा उपयोग होता है वह जल की जो कठोरता होती है, यहाँ पे देख लीजिए, इसकी दूसरा उपयोग जो होता है जल की जो कठोरता होती है उसको दूर करने के लिए हम लोग इसका उपयोग करते हैं। और भी इसका उपयोग होता है, जैसे कांच उच बनाने में ना सोडियम कार्बोनेट का उपयोग किया जाता है। क्लियर। अब ये था आपका पूरा साल्ट, साल्ट फिनिश हुआ, मतलब ये चैप्टर भी पूरा क्या हुआ आपका फिनिश हुआ। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।